हाय फ्रेंड्स, कल का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। कल अष्टमी नवमी एक ही दिन की तिथि है, साथ में अगले दिन दशहरा है, ठीक है। सो अभी कल का दिन आता है श्री राम के नाम के साथ। माता रानी का दिन था, मैंने आप लोगों को ट्रिपल सेवन टेक्निक दिया हुआ था। आई होप आप सबने किया होगा अपने अपने विशेष के लिए। बाकी हनुमान चालीसा का पाठ बोला था कि इन नौ दिनों में, आई I mean ये पूरे जो दस दिन हैं दशहरा तक, आप चाहें तो हनुमान चालीसा का सौ बार का पठन कर सकते हैं, पाठ कर सकते हैं। ओके, जिन लोगों ने कर लिया बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं की है अभी तक शुरुआत और आज अगर वीडियो देख रहे हैं तो क्या अभी शुरू कर सकते हैं? जब जागो तब सवेरा, क्यों नहीं कर सकते? जिस दिन आप देख रहे हैं उस दिन से आप अपने पाठ का की शुरुआत कर सकते हैं, हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं। कल के लिए रेमेडीज़ पूछ रहे थे आप लोग कि navmi के दिन के लिए कुछ remedie दीजिए और दशहरा के लिए, तो फिर क्या कर सकते हैं? श्री राम के नाम से बढ़कर क्या है? राम जी का नाम जैसे ही हम लेना शुरू करते हैं या फिर उनका नाम जाप करते हैं या लिखते हैं तो होता क्या है, एक प्रोटेक्शन मिलती है। विष्णु जी के सहस्त्र नामों की बराबरी सिर्फ एक राम नाम के लेने से हो जाती है। ओके, सो ऐसा ही बोला गया है और ये वचन हमें शिव शंकर की तरफ से सुनने के लिए मिले हैं, ठीक है। तो अब आते हैं कि कल क्या remedie आप लोग कर सकते हैं। कल से लेकर के अगले कम से कम तीन दिनों तक, अगर आज से शुरुआत करना चाहते हैं बिल्कुल कर सकते हैं। आज कल परसों तीन दिन कर सकते हो आप लोग। पेन एंड पेपर रेडी रखिए। जो बाकी टेक्निक्स की स्क्रिप्टिंग कर रहे हैं क्या वो लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है। आपने करना क्या है, सिर्फ या तो श्री राम लिखिए, जय श्री राम लिखिए या फिर राम राम लिखिए, ठीक है। ये दोनों ही आप लोगों को भवसागर से पार उतारने वाले होते हैं। ओके, अभी ये थोड़ा भारी भरकम शब्द हो गया। सिंपल सी भाषा में आपकी लाइफ में जितनी भी तकलीफ़ें हैं, दुख हैं, उन सबको एक तरह से दूर कर देते हैं, आपको प्रोटेक्शन में लेके आते हैं। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि ये नाम लिखने से कल ही कोई मिरेकल हो जाएगा और कल ही आपकी विशेष Manifest हो जाएंगी, बट आप लिख के देखो, आपकी लाइफ में अगर सीधी सी भाषा में बोलें तो आपकी ज़िंदगी के रास्ते आसान हो जाएंगे, कठिनाइयाँ बहुत हद तक हल्की नज़र आने लगेंगी आपको। ओके, आपको लगेगा कि हाँ अभी परेशानियाँ मुझे परेशान नहीं कर रही हैं, मन शांत हो जाता है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारा मन शांत हो। मन शांत होगा, बुद्धि अच्छे से काम करेगी, कोई भी तकलीफ़ कोई भी परेशानी आएगी आराम से निकल जाओगे, या फिर अपनी विशेष के लिए भी एक अच्छा रास्ता आपको मिलेगा कि अब कैसे अपनी विशेष तक पहुंचो। प्लीज़ आप ये तीन दिन मिस बिल्कुल ना करें, आज कल परसों, या फिर एटलीस्ट कल से अगर शुरू करते हैं तो तीन दिन रेगुलर कीजिए अभी, ठीक है। फेस्टिव मूड में है, अब जैसे मैंने बताया, अपने पेन एंड पेपर रेडी रखो, आप लोग इन नामों को लिखो। अभी क्या बीच में अपनी विशेष लिखनी है सर्कल बना के, जैसे मैं बोलती हूँ हमेशा, आप लिख सकते हैं। ओके, अपनी एक विश के लिए अगर आप एक ही सर्कल बनाएंगे और एक सर्कल में एक ही विश लिखेंगे, मेरा कहने का मतलब ये है कि आप पहले पेपर पे वन से लेके वन नॉट एट टाइम्स की नंबरिंग कर लीजिए, फिर राम राम श्री राम, या फिर आप जैसे भी लिख रहे हैं जय श्री राम, ठीक है, इस तरह से करके आप एक सौ आठ बार लिखना शुरू कीजिए। बीच में सर्कल में अपनी एक विश लिखेंगे, अगर मल्टीपल विश है तो फिर से एक सौ आठ बार लिखिए। ओके, क्या हो गया, जितनी बार आप राम जी का नाम लिखोगे, जितनी बार जितनी बार उच्चारण करोगे, आप समझ लो कि एक प्रोटेक्शन शील्ड में आ रहे हो, ठीक है। इसके अलावा एक मंत्र जो है वो बहुत बहुत ही पावरफुल है। कहते हैं कि हम पूरे, एक तो विष्णु सहस्त्रनाम पूरे हज़ार बार अगर आप जाप करो, उससे बड़ा अगर सिर्फ ये मंत्र बोलो या ये नाम आप जाप कर लो तो भी उसके बराबरी में हो जाता है और काफ़ी पावरफुल है। ये सिंपल है, राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्रनाम ततुल्यम राम नाम वरानने। फिर से बता देती हूँ, राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्रनाम ततुल्यम राम नाम वरानने। बहुत ही पावरफुल है, काफ़ी अच्छा है। ओके, अच्छा, इसके बारे में भी बता देती हूँ कि इसका अर्थ क्या समझ में आता है। भगवान शिव ने कहा है, हे, ये जो श्लोक है ये पार्वती जी को वो संबोधित कर रहे हैं। हे पार्वती, मैं निरंतर राम नाम के पवित्र नामों को जप करता हूँ और इस दिव्य ध्वनि में आनंद लेता हूँ। रामचंद्र का यह पवित्र नाम भगवान विष्णु के एक हज़ार पवित्र नामों विष्णु सहस्त्र नाम के तत्तुल्य है, मतलब बराबर है। ओके, सो आप लोग क्या कर सकते हो, ये जो मंत्र है जो मैंने यहाँ पे दिया, इसको हो सके तो बैठ करके एटलीस्ट कुछ देर जाप ज़रूर करें। अगर काउंट्स में करना चाहते हैं तो माला का इस्तेमाल कर सकते हैं, रुद्राक्ष की माला ले सकते हैं, चंदन की माला ले सकते हैं, स्फटिक की माला ले सकते हैं। इन तीनों में से कोई भी एक माला लेकर के आप इस मंत्र को जाप कर सकते हो। जब आप इस मंत्र को जाप करो तब फिर आप मंत्र जाप के बाद अपनी विशेष के लिए प्रार्थना कर सकते हो, ठीक है। हम कहते हैं कि जब हम विष्णु सहस्त्र नाम एक हज़ार बार विष्णु जी के नाम लेते हैं ना, तो होता क्या है, जितने भी हमारे प्लानिटरी वाइब्स हैं, प्लैनेट्स हैं, जिनकी वजह से कभी-कभी हमारी लाइफ में अप्स एंड डाउन्स चलते रहते हैं, राइट, वो ग्रह बहुत हद तक शांत हो जाते हैं, सारे ग्रह गोचर कंट्रोल में आते हैं। जिस घर में हम बैठ के विष्णु सहस्त्रनाम करते हैं वहाँ की वाइब इतनी पॉजिटिव हो जाती है कि अगर मान लीजिए कुछ छोटा मोटा वास्तु रिलेटेड भी कोई दोष है या कुछ भी है, कोई भी कमियां हैं, वो कमियां तक भी पूरी हो जाती हैं, कोई प्रॉब्लम्स नहीं रहती हैं। सो इन नामों की जो ध्वनि है, होता क्या है, इनमें जो ट्यून है, जो ध्वनि है, जो वाइब्रेशंस हैं, वो असल में सारी Negativity को एकदम से दूर कर देते हैं, सेटल डाउन कर देते हैं। इसीलिए इतना पावरफुल है और इसीलिए हमें हेल्प करता है।
ओके, आप सब प्लीज़ कल के दिन ज़रूर, कल परसों दो दिन, नव अष्टमी नवमी, क्योंकि एक ही दिन की तिथि है और पूरे नवरात्रों में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर कोई दिन होता है तो अष्टमी नवमी होता है, ठीक है। पूरे ही हैं, हर दिन इंपॉर्टेंट है, लेकिन फिर भी शुरुआत पहला और आखिरी हमेशा ही एक अलग एनर्जी, एक अलग वाइब के साथ होता है, ठीक है। तो अष्टमी नवमी की तिथि कल है, परसों दशहरा है ही, और दशहरा के दिन तो हम सारे दिन श्री राम श्री राम की जय जयकार लगाएंगे, ठीक है। सो अपने अंदर की सारी Negativity दशहरा के दिन एलिमिनेट करने के लिए दशहरा के दिन क्या करोगे आप लोग, एक प्लेन पेपर लेना, उस पर जितनी जो भी टेंशन्स हैं आपकी लाइफ की, जो भी परेशानियां हैं, दिक्कतें हैं, राइट, आपकी विशेज़ में जो जो रुकावटें हैं, उन सबको ब्लैक पेन से लिख देना। लिखने के बाद अपने घर से बाहर जा कर के बालकनी में, टेरेस पे, जहाँ पे भी, लेकिन घर में से बाहर निकल करके खुले आसमान के नीचे आप इसको किसी भी मोमबत्ती से, माचिस से, लाइटर से, जैसे भी इसको जला करके यूनिवर्स में रिलीज़ करो। ओके, दशहरा के दिन हुआ क्या, नकारात्मक ऊर्जा का ही तो खात्मा हुआ, अंत हुआ। अभी हमारे अंदर का रावण तो हमारी खुद की Negativity है, हमारा खुद का डर है, jealousy, fear, anger, desperation, anxiety, ये सब हमारे अंदर के रावण हैं। इनको ख़त्म करना है, इनको लिखो एक पेपर पे और इसको आप जला दो। जैसे ही बर्न करोगे आप देखोगे आपको खुद भी काफ़ी रिलैक्स्ड फील होगा। ओके, सो ये कुछ छोटी छोटी रेमेडीज़ अभी ये डिवाइन डेज हैं, मिस मत करिए। ओके, साल में एक बार आते हैं तो अभी तो इनको बिल्कुल मिस नहीं करना है। जितने Rituals एंड रेमेडीज़ आप लोग कर सकते हैं डेफिनेटली करेंगे। ओके, जब आप अपनी Negativity को बर्न कर रहे होंगे, जला रहे होंगे, उस अग्नि को देख करके भी आप अपने लिए ब्लेसिंग्स मांग सकते हो डिवाइन एनर्जी से। सिर्फ ब्लेसिंग मांगो, ठीक है। अपने अंदर की Negativity ख़त्म, अगर ब्लेसिंग्स मिल गई ऑब्वियसली सब चीज़ें आसान हो जाएंगी, ठीक है। ये जो मंत्र है इसका जाप ज़रूर करिए कल परसों, या फिर अभी रेगुलर बेसिस पे स्टार्ट करना चाहते हैं कुछ लोग तो बहुत अच्छे दिन है, अभी से स्टार्ट कर सकते हो। करके देखो, एटलीस्ट चालीस दिन तो करो रेगुलरली, ठीक है। अच्छा, पीरियड्स में रेस्ट्रिक्शन का सवाल आएगा कि हम लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। हाँ, जाप करने के लिए मैं मना करूंगी। अगर आप माला का इस्तेमाल करके जाप कर रहे हैं तो माला टच मत करिए, बिना माला के आप नॉर्मल बैठ करके जाप कर सकते हो, ठीक है। सो यस, पूरे अच्छे से धूमधाम से ये दो दिनों को एंजॉय करो। अपने अंदर जो भी चल रही है ना दिक्कत परेशानियां, उनको थोड़े दिन के लिए शांत करो, रिलैक्स करो अपने आप को, अपने आप को सेल्फ लव में डालो, थोड़ा हाई एनर्जी में लेके आओ और अपनी विशेस के लिए स्क्रिप्टिंग या फिर जो भी आप टेक्निक्स कर रहे हैं डेफिनेटली करते चले जाइए, ज़रूर हेल्प मिलेगी, आप लोग ज़रूर Manifest करेंगे, ठीक है। So that's all, thank you so much and God bless you.